भारत क्षेत्र की इस भूमि में उनका प्रभाव विशेष है। अभी आपके इलाके में जिसका प्रभाव विशेष होगा उसको आप फॉलो करोगे कि नहीं? तो अपने ये भरत क्षेत्र के इलाके में Simandharswami की कृपा विशेष है, इसीलिए हम सब उनकी निश्रा ले रहे हैं। और जब उनकी निश्रा ले रहे हैं तो उनके अंडर में 10 लाख केवली भगवंत है, तो उनकी कृपा और 10 लाख केवली भगवंतों की कृपा हमें लाइव मिल रही है। लाइव, जैसे यहाँ बैठे हैं, ये बैठे हैं ना यहाँ पर,
जो कृपा लेगा उसको ही मिलेगी, जो नहीं लेगा उसको नहीं मिलेगी।
हाँ नहीं मिलेगी। जो बच्चा आपके साथ बात करेगा, मम्मी ये करो, तो करोगे कि अपने आप करोगे? ये इसीलिए कृपा मांगने, अगर ऑटोमेटिक होता तो कृपा मांगने की जरूरत क्या थी? जो बेटी आपको फोन करेगी उसको आप कुछ देंगी ना, जो आपका संपर्क ही नहीं रखेगी उसका क्या कल्याण करोगे आप? जो अपने मन मर्जी से जी रही है, जब उसको तकलीफ आए तब मम्मी को याद करे, और जो आपको रोज याद करे तो आपका लगाव किसके साथ ज्यादा रहेगा?
जो संपर्क में है उसके साथ,
रेगुलर है।
जो
और जो अपने नीड बेस है, अपनी जरूरत पड़े तब मम्मी को पूछते हैं, बाकी मम्मी गई तेल लगाने, तो आपका कनेक्शन किसके साथ होगा?
जो ज़्यादा संपर्क में है, जो रेगुलर संपर्क।
हाँ बराबर है, हाँ रेगुलर संपर्क में है। तो वो, वो जिम्मेदारी किसकी हुई? दो बेटी तो दोनों है आपकी,
लेकिन लेकिन Simandharswami को ये भी लगता होगा नहीं मैं सब के सब सब मेरे अ,
उनको करना कुछ नहीं है, ऑटोमेटिक है,
उनका मन तो होता होगा ना कि सब मेरे बच्चे हैं तो सब।
वो वीतराग है, उनको कोई मन नहीं होता। ये ध्यान में रखो, तीर्थंकर परमात्मा और केवली भगवान को वो हम जैसे, हमारे जैसे मन उदास होता है, ऊपर नीचे होता है ना, ऐसा कुछ नहीं होता है, वीतराग होते हैं। हैं? आपकी बेटी कुछ बोलेगी तो आप निरा-, निराश होने वाला बोलेगी तो वो आप निराश भी हो जाएंगे थोड़ा टाइम, है कि होता है कि नहीं है? ये वीतराग है। लेकिन इसका नियम ये है, ये, ये साइंस बोल रहा हूं मैं आपको, ये किसी के मन गढ़त बातें नहीं है, ये निश्चित ऐसा ही होता है, ये विज्ञान है। तो ये विज्ञान ऐसा है कि जो जैसे हम उनको याद करके कृपा मांगते हैं तो कृपा मिलेगी। टीवी मालूम है? टीवी, टीवी के अंदर आपके पास समझो 200-400 चैनल आ रही है, तो आप टीवी खोलकर चैनल चालू करोगे तब आपको मिलेगा कि अपने आप टीवी चैनल दिखाना शुरू कर देगा?
लेकिन मैं Simandharswami की कृपा मुझे मिल रही है, मुझे मिल रही है, मैं यहाँ तक आई और मुझे मिल रही है, तो मैं,
आप मांग रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, इसलिए मिल रही है।
लेकिन मेरा यहाँ आना हो गया और मैं अभी Simandharswami की कृपा आप, आप मुझे प्रोत्साहन दे रहे हैं, मैं ले रही हूँ, तो इसकी व-, इसके पीछे कारण क्या है?
इस, वो बात की बात, पहली बात सिद्धांत की, विज्ञान की ये बात है कि आप ले रहे हैं इसलिए मिल रही है।
मिल रही है।
मेन बात अपनी ये है। अगर आप न लेते तो यहां तक पहुंचते ही नहीं, बराबर है। लिया है करके पहुंच रहे हैं, यानी लेना जरूरी है, कृपा लेना जरूरी है। ये अपनी, अपना विषय ये है अभी कि कृपा लेनी जरूरी है कि नहीं। वो तो ईश्वर है, तीर्थंकर परमात्मा है, सबके लिए कल्याण भाव करते हैं, तो कल्याण होना चाहिए ना सबका। नहीं होता है, जो कृपा मांगता है उसी का कल्याण होता है। अब समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ, अब Simandharswami को आप घर ले जाओगे, घर में अपना मित्र बना के रखोगे, परम गुरु सदगुरु स्वरूप रखोगे, जैसे रखोगे। कल बात हुआ ना, तुम ही हो माता तुम पिता तुम ही हो, हाँ, सखा तुम ही हो, बंधु तुम ही हो। ये तो चार शब्द हमने वापरे, लेकिन वो कोई भी स्वरूप धारण कर सकते हैं। आप जो चाहे जिस स्वरूप से आप उनको धारण करना चाहते हो। आपको माता स्वरूप चाहिए तो माता स्वरूप मिलेंगे, पिता स्वरूप चाहिए पिता स्वरूप मिलेंगे, फ्रेंड स्वरूप चाहिए फ्रेंड स्वरूप चाहिए, बॉयफ्रेंड स्वरूप चाहिए तो बॉयफ्रेंड स्वरूप चाहिए मिलेगा, गर्लफ्रेंड चाहिए तो गर्लफ्रेंड मिलेगा। वो उनका स्वरूप ही ऐसा है। जो स्वरूप से हम धारणा करते हैं उस स्वरूप से वो हमें मिलते हैं। ये दोनों हस्ती, कौन सी हस्ती?
सिम-, अ, जीवित तीर्थंकर परमात्मा और केवली, केवली भगवान
हाँ, केवली भगवंत, जीवित तीर्थंकर परमात्मा और सदगुरु।
सदगुरु।
उनको भी आप जिस स्वरूप से धारण करोगे उस स्वरूप से मिलेंगे आपको। धारणा आपकी है, उनकी नहीं है। वो सहज होते हैं, वो सहज होते हैं। आप जिस तरह उसको स्वीकारोगे उस तरह वो आपको प्रस्तुत होंगे, मिलेंगे। अब समझ में आ रहा है? तो ये कृपा क्यों लेना है? क्योंकि मेरी आज मुझे पिता स्वरूप चाहिए, कल मुझे माता स्वरूप चाहिए, परसों मुझे सखा स्वरूप, फ्रेंड स्वरूप चाहिए, भाई स्वरूप चाहिए, बहन स्वरूप चाहिए, पति स्वरूप चाहिए, पत्नी स्वरूप चाहिए। अपना तो क्या है, कभी क्या होगा क्या है, अपने को अचानक ऐसा लगेगा नहीं अभी मेरे को ऐसा, हे प्रभु इसका रोल मेरे को निभा दो आप, तो आ जाएंगे वो और ऐसा काम आपका हो भी जाएगा। अब समझ में आ रहा है कृपा का मतलब कितना गहरा है? हाँ, और अभी समझ में आया कि जिसके घर में स्थापना हो जाती है ऐसे जीवंत तीर्थंकर परमात्मा, जी जीवंत है, जीवंत, लाइव विराजमान है, कनेक्शन चालू है, हॉटलाइन, खाली आपको हॉटलाइन से आपको जुड़ना है, जैसे आप जुड़ गए तो आपकी हॉटलाइन चालू। ले जा रहे हो ना?
हाँ। <laughs>
तो दूसरे हो गए जीवित तीर्थंकर परमात्मा और केवली भगवान। तीसरे कौन हो गए?
आर्यन कृपा।
अरिहंत तो आ गए ना, जीवित तीर्थंकर परमात्मा, सिद्ध परमात्मा।
हाँ, सिद्ध સિદ્ધ.
अब सिद्ध परमात्मा की कृपा कैसे मिलती है हमें, किस प्रकार से मिलती है? हाँ
એક જીવ સિદ્ધ થાય ત્યારે એક જીવ વિપદમાંથી બહાર આવે છે, એટલે આપણને ચાન્સ મળે છે બહાર મનુષ્ય બહાર આવવાનો.
हाँ હા, હમ હમ એ એ એક સિદ્ધાંત છે, પણ અત્યારના આપણને એ સિદ્ધ પરમાત્મા કેવી રીતે ઉપયોગી થઈ શકે? એ તો સિદ્ધ પરમાત્મા સિદ્ધ થઈ ગયા, હવે અત્યારના આપણને કેવી રીતે ઉપયોગી થઈ શકે? જેમ તીર્થંકર પરમાત્મા કેવળી ભગવાન તો જીવંત છે, દેહ સ્વરૂપે છે, તો આપણને એમનો એમને તરંગો, હા, એમને પ્રાણધારા આપણને મળે, આપણે માંગીએ તો મળે. જેમ મેં હમણાં ટીવીનો દાખલો આપ્યો, તો તમે જેમ ટીવી ચાલુ કરો ને સોની ચેનલનું બટન દબાવો એટલે સોની ચેનલ ચાલુ થાય, એવી રીતે તમે જ્યારે એમની ધારણા કરી અને એમની પાસેથી કૃપા માંગો એટલે તમે સોની ચેનલનું બટન દબાવ્યું, એટલે સીમંધર સ્વામીનું બટન દબાવ્યું, કેવલી ભગવંતોનું બટન દબાવ્યું, એટલે એમની પ્રાણધારા તમને મળવાની શરૂ થાય. આ વિજ્ઞાન છે, આ ઘરની કોઈ વાત નથી. આ તમે કરો, તમે કોઈ પણ કરે તો એને ઈ પરિણામ એવું જ મળે. ખાલી એની પોતાની ઈમાનદારી કેટલી છે, હૃદયના ઊંડાણથી છે કે લોગસ ઉજોગરે દમતી થઈ રજીણે અરિયંત કિતઈ સમ એવું છે. હે કેટલાય કાવસક ઘસડી કાઢ્યા ને આપણે, એક કઈ ફૈડો? હે શું નામ છે આપનું? ભારતીબેન. હા બરાબર, ભારતીબેન, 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 ભારતીબેન. તમને કંઈ થાય એમાં? કંઈ ફરક પડે?
પણ એમ થાય કે ખોટું ખોટું કરતા ક્યારે હું સાચું કરીશ.
અરે પણ એવું ખોટું કરવાની જરૂર શું છે? સીધું સીધું ડાયરેક્ટ કરો ને.
નાનો છોકરો પણ લીટા કરતા કરતા એકલો શીખે છે.
અરે પણ ઈ લીટા હું કામ કરવાના જ્યારે ડાયરેક્ટ મળતું હોય તો? તો ઈ જ હું કહું છું કે જીવિત તીર્થંકર પરમાત્મા ભગવાન તમારા ઘરે આવી શકે એવું જો મળતું હોય તો ખાલી કલ્પના કરવાની શું જરૂર છે? ને જે કલ્પના આવી રીતે કરે એ મૂરખ ના ખપે. હે તમને એક આઈસ્ક્રીમ, લાઈવ આઈસ્ક્રીમ આપું અને એનો ફોટો દેખાડું, પછી કે આ ફોટો જોઈને તો સ્વાદ લઈ લે ને પેટ ભરી લે. કયું લો તમે? બે ચોઈસ છે તમારી પાસે. તો પછી હવે સમજાણું? હવે સમજાણું? तो अभी सिद्ध परमात्मा की बात है। सिद्ध परमात्मा की कृपा कैसे मिलती है और क्यों मिलती है? सिद्ध परमात्मा सिद्ध हो गए, अभी यहां मौजूद नहीं है, वो सिद्ध हो गए, उनको आपसे अभी कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जब वो अरिहंत थे और देह छोड़ा उन्होंने, उस समय केवली समुद्घात करते हैं। केवली समुद्घात यानी कि उनके पास जो भी शुभ परमाणु होते हैं वो सारे जगत के कल्याण के लिए छोड़ते हैं, देह छोड़ने के पहले। ये घटना होती है, हर, हर केवली भगवंत को ये घटना होती है। वो अपना अस्तित्व पूरे चौदराज लोक के ब्रह्मांड में एक्सपांड करते हैं और अपने पास जो भी शुभ परमाणु है वो अपना खाली करते हैं माल, और हमको वो माल इस ब्रह्मांड में, अभी इस ऐसे ब्रह्मांड में अनंत सिद्ध जो बने हैं उनके परमाणु यहाँ मौजूद है, ये हॉल में भी है। तो जैसे आप नमो सिद्धाणम बोलेंगे तो उनके परमाणु आपके तरफ आएंगे, अट्रैक्ट होंगे। लेकिन वो ऐसा नहीं, नमो सिद्धाणम नमो सिद्धाणम नमो सिद्धाणम नमो सिद्धाणम, उससे नहीं होगा। हे सिद्ध परमात्मा कृपा करो, कृपा करो, कृपा करो। अभी ऐसा बोलो, बोले नमो सिद्धाणम नमो सिद्धाणम नमो सिद्धाणम नमो सिद्धाणम, एक लाख बार बोल गए, कुछ होगा? कुछ नहीं होगा। हमारा चार शरणा है ना, चत्तारी मंगलम, अरिहंता मंगलम, सिद्धा मंगलम, एक एक मंगलम बोलते हैं तो आपको अरिहंत दिख रहे हैं, सिद्ध परमात्मा दिख रहे हैं और आपकी भावधारा उनसे जुड़ रही है, आपका कनेक्शन हो रहा है और वो कनेक्शन के माध्यम से उनकी शक्ति या ऊर्जा आपके अंदर आ रही है। और हम लोग मांगलिक कैसा बोलते हैं? चतारी मंगलम अरिहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पनतो धमो मंगलम, चतारी लोगोत्मा अरिहंता लोगोत्मा सिद्धा लोगोत्मा साहु लोगोत्मा केवली पनतो धमो लोगोत्मा। आप कोई भी महाराज साहब को बोले मांगलिक संभळाओ, आपको भी मालूम है वो मांगलिक क्या है, उनको भी मालूम है, और वहाँ वो बोल आपको खुश करने के लिए बोल जाते हैं अरिहंता मंगलम सीधा मंगलम साहु मंगलम केवली, मतलब कुछ मंगल होगा क्या? ना आपका होगा ना उसका होगा। हाँ, जब साधु साध्वी की शिविर हुई थी मैंने यही बात बोली, हर साधु साध्वी की जिम्मेदारी है कि वो किस प्रकार प्रदान करे मांगलिक, ऐसा नहीं होता है। हाँ, ऐसी भावधारा में वो खुद आए और उनसे ट्रांसफर करके आपको दे, ये है मांगलिक।
ऐसा देखा है अभी तक? नहीं देखा है आपने, खाली वो पोपट देखा है, इसको पोपट बोलते हैं। और इसीलिए हम सब पोपट बने हुए हैं आज तक। सब कुछ हमारे हाथ में है, चाबी नहीं है। भंडार है, तिजोरी है, उसमें माल भरा पड़ा है, लेकिन चाबी उसमें क्या है, उसका मेन्यू भी है, मेनू कार्ड भी है अपने पास कि अंदर माल क्या पड़ा है, लेकिन चाबी नहीं है। क्यों? चाबी क्या है? भावधारा। अब समझ में आ रहा है? हमारा कनेक्शन नहीं हो रहा है। ये मांगलिक किसके लिए? हमारा कनेक्शन होने के लिए। वो चौबीसों घंटे उसके कनेक्शन में है और हमको कनेक्ट करा के दे, इसलिए हम साधु साध्वी भगवंतों को बोलते हैं मांगलिक सुनाओ। लेकिन वो भी जब ऐसे सुनाएंगे जैसे आप लोगस बोलते हैं, वैसे वो अपना मांगलिक बोलते हैं। चलो ये सुनाओ बोले तो सुना दिया, चतारी मंगलम अरिंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पनतो धमो मंगलम, चार शरणा अवर शरण न कोई, जे कोई समझ में, वो सब कुछ बोल लेते पोपट के जैसे। कुछ भी आपके अंदर नहीं होगा ना उसके अंदर होगा। लेकिन जब आप मुझे पूछेंगे कि अभी मांगलिक मुझे सुनना है और मैं आप, आपके लिए मैं, मैं तो कनेक्टेड हूं, लेकिन आप नहीं है, तो आप मुझे बोलते जरा मांगलिक की कृपा कीजिए, तो मैं आपके सामने ये बोल रहा हूं, मैं आपके लिए उनको आह्वान दे रहा हूं। चत्तारी मंगलम अरिहंता मंगलम सिद्धा मंगलम सिद्धा मंगलम। जब मैं बोल रहा हूं ना तो मुझे वो एहसास हो रहा है, टच कर रहा हूं मैं सिद्ध परमात्मा को। वो सिद्ध गति में पहुंचे वो नहीं, उनके परमाणु को टच कर रहा हूं, उनकी कृपा जो यहां पर ब्रह्मांड में है उसको मैं टच कर रहा हूं। वो छोड़ के गए, जैसे अपने माँ बाप छोड़ के जाते हैं ना जायदाद, वैसे वो अपने लिए कृपा स्वरूपी परमाणु छोड़ के गए इस ब्रह्मांड में। जब मैं ऐसा चत्तारी मंगलम, तो वो चारों का मांगलिक परमाणु यहां मेरे आसपास घुमराने लगता है। फिर एक एक जैसे मैं बोलता हूं चत्तारी मंगलम, तो वो मेरे नजीक आता है। चत्तारी लोक उत्तमा और नजीक आता है। और चत्तारी शरणम पवज्झामी, जैसे मैं शरणम पवज्झामी में आता हूं तो जैसे महाराज साहब वासेब डालते हैं ना, वैसे उनकी कृपा मेरे यहां सिद्ध शिखा से अंदर एंटर होती है। अब समझ में आया? ये है, ऐसी केमिस्ट्री है, ऐसी इस प्रकार कृपा आती है, इस प्रकार मंगल होता है। और जब आप स्वयं सीख लोगे ये ऐसी सात कृपा और इस प्रकार कनेक्ट करोगे, एक सात कृपा के लिए तुम दस मिनट एक एक के साथ ऐसा संबंध बांधो रोज। और मैंने तो हर घंटे कहा है, कम से कम दिन में 3 बार, सुबह उठते, रात को सोने के पहले, दोपहर को 4 बजे, फिक्स टाइम। ऐसा करो और देखो जीवन में क्या चमत्कार होते हैं। और जब Simandharswami साक्षात हजरा हो जो घर में, तो उनके बा-, सामने बैठ के करो, you will feel that कि वो आ गए मेरे अंदर, अब मेरे को कोई चिंता फिक्र नहीं है, बस वो मेरी रक्षा करेंगे, मेरा हित करेंगे, वो मेरी रक्षा करेंगे, मेरा हित करेंगे। इसीलिए ये सात कृपा है, प्रभु कृपा है। तो पहली कृपा हो गई ईश्वर कृपा।
ईश्वर
ईश्वर कृपा का महत्व समझ में आ गया, वो कैसे हमें हेल्प करता है समझ में आया। जीवित तीर्थंकर परमात्मा जब 1800 करोड़ भक्तों को इतना उनके द्वारा आनंद, उत्सव और मंगल मिलता है, तो हमें क्यों नहीं मिलेगा?
परमात्मा केवली
वो 1800 में हम क्यों शामिल नहीं हो सकते? हो सकते कि नहीं? कहीं भी बैठे हैं, पूरे चौदराज लोक में हम कहीं भी हो, उनकी कृपा मिलेगी अगर हमको ये सब पुकारना आता है तो। ये मानव भव में सीख लिया ना, तो एक बार साइकिल सीखा तो बाद में सीखना पड़ता है नहीं ना, हमेशा चलता है ना। ऐसा ये है, ये कृपा एक बार सीख लिया ना तो भवो भव तक हमारे साथ रहता है। ये ऑर्डिनरी घटना नहीं है, बहुत बड़ी घटना है। समझ में आ रहा है? तो पहली कृपा हो गई ईश्वर कृपा, दूसरी हो गई जीवित तीर्थंकर परमात्मा केवली भगवंतों की कृपा, तीसरी हो गई सिद्ध परमात्मा की कृपा।
जीवित जीवित तीर्थंकर परमात्मा
सिद्ध परमात्मा की कृपा हमें क्या करती है? हम उनको कहते हैं भाई आपके जैसे मुझे बनना है, अभी सिद्ध बनना है, अनंत बनना है। ये एक शरीर से दूसरे शरीर में जाते जाते थक गए अभी हम। जिसने जितने शरीर धारण करो उसके नए च-, चोंचले शुरू है कि नहीं? इस जीवन में ही कितने <laughs> धारण हो गए तो उसके भी उसमें से ऊपर नहीं आए, तो फिर ये शरीर छोड़ने के बाद कितने शरीर वापस लेने और है? ऐसा करना है धंधा कि हमेशा के लिए छूटना है?
नहीं नहीं नहीं,
तो बैठ तो ब-, बोलो कृपा करो, आपके जैसे बनना है, और जो उसके लिए जरूरी है ऐसा मुझे मेरे अंदर डालो।
हमेशा के लिए कृपा करो।
मुझे मालूम नहीं क्या जरूरी है, मैं तो अज्ञानी हूं, मैं तो बालक हूं, मुझे कुछ पता नहीं है। हम्म, जो मेरे हित में है, इसलिए छह Prarthna बताई है। कृपा करो, कृपा करो, रक्षा करो, कृपा करो, कृपा करो, हित करो, कृपा करो, कृपा करो, माफ करो, हमने बहुत गलतियां की है, बहुत लोचे लबाचे की है, कहीं लबाचे पता है, कहीं लबाचे नहीं पता है। माफ करो, कृपा करो, कृपा करो, मुक्त करो, कृपा करो, कृपा करो, परम मुक्त करो। मुक्त करो तो टेम्पररी हो गया, परम मुक्त करो, हमेशा के लिए मुक्त करो। हित हुआ तो एक काम के लिए हित हुआ, अभी आज के दिन के लिए हित हुआ, लेकिन मेरे को तो परमानेंट हित चाहिए, तो परम हित करो। ये सातों को ये छह प्रार्थना करनी है। ये आप सबको ऐसा कार्ड मिलेगा ताकि आपको आसानी पड़े, यहां तो सब याद नहीं रहेगा, तो ये उपध्यान करने का ये लाभ है, समझ गए। माला पहनेंगे, ऐसी काली माला, हाँ माला महोत्सव होगा और आपको माला पहनाई जाएगी, वो आपको पहनना है, हैं? वर का मंगलसूत्र पहन के रखते हो ना, ये परम मंगलसूत्र है।